हेलो स्टूडेंट, आज आप लोगों को फिर से नए क्लास में स्वागत है। स्टूडेंट, आज की जो क्लास होगा वो कुछ अलग ही होने वाला है। यानी ये देख लीजिए, वज्र गुणन विधि इसको बोला जाता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे और एक ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जिसका कॉन्सेप्ट समझना ही आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगा, न कि आपको सॉल्यूशंस करना ज़्यादा बेहतर होगा। तो समझिए, जब तक कॉन्सेप्ट समझेंगे नहीं तब तक ये घुमा फिरा के इसी में से क्वेश्चन देगा और उसको आप सॉल्व नहीं करिएगा, और सॉल्व भी करेंगे तो गलत सॉल्व करेंगे। तो शुरू से लास्ट तक देखिए और आज जो भी बातें होंगी इसमें सिर्फ कॉन्सेप्ट का बात होगा और उससे रिलेटेड एक क्वेश्चंस किया जाएगा। उसके बाद में आपके जो बुक के जो क्वेश्चंस हैं उसको आपको सॉल्यूशंस मिलेगा। तो चलिए समझते हैं। समझिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड ये एक ऐसा मेथड है जिसमें क्रॉस का मतलब समझ रहे हैं ना, क्रॉस का मतलब यानी गुणा का निशान रहता है, उसके हिसाब से मेथड, यानी जो भी आपका इक्वेशंस दिया हुआ है, देखिए कोई भी लीनियर इक्वेशन दिया हुआ है उसको आप लोग सॉल्व कैसे करेंगे तो ये ज़रूरी है। यानी आप समझ गए हैं कि ग्राफीय मेथड, उसके बाद substitutions method, elimination method and cross multiplication method, ये जो आप तीन गो जो मेथड समझे हुए हैं ये तो बेहतर है ही हैं, लेकिन इससे ज़्यादा बेहतर ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है जो आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होगा और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने में मदद करेगा और बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करेगा। तो समझिए, देखिए कोई भी इक्वेशन होता है, ये होता है A one X B one Y और C one equal to zero. और समझिए सी वन होता है ना, तो जब ये सी वन होगा तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि A one X plus B one Y equal to minus C one, ऐसे भी लिख सकते हैं। यानी इस रूप में भी हो सकता है या इस रूप में भी हो सकता है। लेकिन जब जैसे ही आपको टू वेरिएबल्स नंबर पढ़ रहे हैं, यानी दो चर रैखिक समीकरण पढ़ रहे हैं, तो इसमें दो गो समीकरण होगा। इसका मतलब इसको ए टू एक्स मान लेते हैं, ये बी टू वाई है और ये सी टू है इक्वल टू जीरो। और समझिए स्टूडेंट, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यानी वज्र गुणन विधि ये कैसे आया और क्यों आया। तो इससे पिछले यानी 3.2 का जो आपको क्लासेज हुआ था उसमें आप लोग को बताया गया था यूनिक सॉल्यूशंस, नो सॉल्यूशंस और इन्फिनिटिव सॉल्यूशंस। इसी से रिलेटेड ये वाले को मेथड को पढ़ना जरूरी होता है। आप समझिए, आपको याद करा दूं कि आपने पढ़ा था कि A one equal to A one by A two not equal to B one by B two. अगर ऐसा आ रहा है तो इसका जो सॉल्यूशंस होगा वो यूनिक सॉल्यूशंस होगा, यानी अद्वितीय सॉल्यूशंस होगा। समझ रहे हैं ना। तो अगर आपके पास ये वाले मेथड आ रहे हैं, ये वाले जो सॉल्यूशंस है, यानी ए वन और ए टू, उसको जब डिवाइड कीजिएगा और उसके बराबर अगर B one by B two ना हो तो वो क्या होगा, यूनिक सॉल्यूशंस होगा, यानी अद्वितीय हल होगा। तभी ये वाला मेथड लगेगा, ना तो न लगेगा, उसमें आप लगाएंगे ही नहीं। उसके बाद देखिए, इसके बाद A one by A two equal to b one by b two और not equal to c one by c two. अब देखिए जब ये आ जाएगा, ऐसा चीज आएगा, यानी वन बाई टू बराबर वन बाई टू बराबर थ्री बाई टू। अब देखिए ये दोनों वन बाई टू है, थ्री बाई टू है, क्या इसके बराबर है? बिल्कुल भी बराबर नहीं है। तो जैसे जब बराबर नहीं है तो इसका हल नहीं होगा, इसका हल नहीं होगा, समझ रहे हैं ना। तो इसको नॉट हल, नॉट सॉल्यूशंस लिख सकते हैं, नॉट सॉल्यूशन, बट बट लेकिन कहने का मतलब है अगर मान लीजिए जैसे अगर a one by a two equal to b one by b two equal to c one by c two हो तो क्या होगा, तो इसका इन्फिनेटिव हल अपरिमित रूप से अनेक हल होगा, यानी x का मान कुछ भी आ सकता है, आपका x का मान दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है, पाँच भी आ सकता है, उसका मतलब है सॉल्यूशन बहुत सारे होंगे, समझ रहे हैं ना। तो आपको बस यही समझना है कि अगर आपके क्वेश्चंस दे रहा है कि a one by a two, b one by b two, c one by c two हो तो डॉट डॉट, यानी इसका हल होगा अपरिमित रूप से अनेक हल, अद्वितीय हल, कोई हल नहीं और इनमें से कोई नहीं, तो आप क्या करेंगे, अपरिमित रूप से अनेक हल लगाएंगे। ये आपके लिए समझ में आ गया ना। तो मैं ऐसा करता हूँ आपको समझ में आ रहा है तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ताकि इससे रिलेटेड वीडियो ही आपके पास कॉन्सेप्ट प्लस आपके मैथ के सॉल्यूशंस मिलेंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से मिलेंगे, और एक एक सॉल्यूशन, एक एक क्वेश्चन का दो दो जितना प्रकार से हल होने वाला वो सभी बताया जाएगा आपको। तो चलिए अब इसके बाद ये समझते हैं कि भाई ये तो मान लीजिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड जो है भाई ये भी इसका तो मेथड होगा, इसका तो सूत्र होगा। तो अब देखिए आप जान गए कि भाई जैसे ही अगर a one by a two equal not equal to b one by b two आ रहा है तो इसको हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड लगाएंगे, यानी वज्रगुणन विधि का प्रयोग करेंगे। और समझिए जब वज्रगुणन विधि का प्रयोग किए तो इसका भी फार्मूला होगा। तो फार्मूला देखिए बहुत ही सिंपल है, बस आपको क्या करना है, आपको ऐसे निकालना है। देखिए इसको क्या करना है, आपको ढक लेना है। जब आप इसको ढकिएगा तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, बीसी दिख रहा है। तो जब बीसी दिख रहा है तो यहाँ पे समझिए x by B C minus B C, और देखिए आप बोलेंगे तो जीरो हो जाएगा, बराबर वाई बाई, और जब वाई को ढकिएगा तो क्या होगा, A C minus A C equal to one by, क्या करना है इसको, अब वन इसको यानी कांस्टेंट है, देखिए इसके साथ, इसके साथ क्या है, वेरिएबल नंबर नहीं है, कांस्टेंट है, यानी कांस्टेंट का मतलब होता है वन। इसके बाद इसको जब तोपेंगे तो ये आपका ए बी आएगा, ए बी और ए बी।
समझ गए? यानी X by X by B C minus B C, Y by A C minus A C और one by A B minus A B. उसके बाद में देखिए यहाँ पे स्टूडेंट अब करेंगे क्या, यहाँ जल्दी है, बहुत ही अच्छे तरीके से समझिएगा। देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पे आपको एक अच्छा ही ट्रिक बता रहे हैं, वो ट्रिक आप याद करते करते थक जाइएगा, कभी वो याद होने वाला नहीं है। बस एक चीज़ देखना है, एक बार ही देखना है। आप क्या करेंगे यहाँ पे एक दो दो एक एक दो दो एक एक दो दो एक, यानी आप लोग ऐसे लिख सकते हैं कि X by B one C two minus B two C one, उसके बाद में लिखेंगे बराबर Y by A one C two minus A two C one, उसके बाद में लिखेंगे one by A one B two minus A two B one. समझना ना? यानी आपका ये सूत्र है, ये जो सूत्र है most important for you your next exam 2022 board exam. तो ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वी वी आई क्वेश्चन है, वी वी आई आपका फॉर्मूला है और वी वी आई ये आपके लिए कॉन्सेप्ट है। ये जब आप कॉन्सेप्ट समझ गए, ये वाला जब कॉन्सेप्ट समझ गए तो आप कैसे भी क्वेश्चंस को आप यहाँ पे पुट आउट करके, यानी इसको रख के आप सबसे पहले इसको देखेंगे कि यूनिक सॉल्यूशंस हो रहा है कि नो सॉल्यूशंस हो रहा है कि इन्फिनिटिव सॉल्यूशंस हो रहा है। जब आपका यूनिक सॉल्यूशन होगा तभी आप ये वाला फार्मूला को आप लगाइएगा, ना होगा तो ना लगाइएगा, बिल्कुल भी नहीं लगाइएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं।